Direct selling industry में हर व्यक्ति चाहता है कि सब लोग उसका सम्मान करें और वो एक अच्छा upline, एक अच्छा गाइड बने। अगर आपका ये सपना है तो ये इंटरव्यू आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट तक बने रहिए। दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। Chat with Surendra Vats के नए एपिसोड में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज फिर एक बड़ा दिन हमारे लिए, क्योंकि एक बहुत बड़ी कंपनी के बहुत बड़े लीडर आज फिर हमारे मेहमान हैं। आइए बहुत उत्साह के साथ मिलकर स्वागत करें। मुंबई से Rajesh Yadav सर दूसरी बार हमारे बीच में उपस्थित हुए हैं। बहुत बहुत स्वागत राजेश सर, दूसरी बार हमारे शो पे।
Thank you sir, धन्यवाद सर। यस सर, बहुत अच्छा लग रहा है, आज वापस मुझे मौका मिला यहाँ पे आने का। अब आपसे मिल मिल के तो बहुत सारी ऊर्जा भी मिलती है और आपको देख के हम खुद मोटिवेट होते रहते।
Thank you so much sir, ये आपकी महानता है। पहले एपिसोड में हमने बहुत डिटेल में आपकी स्टोरी जानी और आपकी स्टोरी से बहुत लोग इंस्पायर हुए होंगे सर, क्योंकि जब एक व्यक्ति संघर्ष करता है और उस समय उसको कोई एक ऐसी स्टोरी मिल जाए जो महानायक है और वो महानायक भी उसी तकलीफ़ से गुजरा है जिस तकलीफ़ से वो गुजर रहा है, तो उसको लगता है कि यस मैं भी कुछ ज़िंदगी में कर जाऊंगा।
यस सर। गुजर रहे।
तो वो बहुत इंपॉर्टेंट थी। और जिन व्यूवर्स ने Rajesh yadav सर का पहले वाला एपिसोड नहीं देखा हुआ वो ज़रूर देखिए, हम डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल रहे हैं, तभी आप इसको और ज़्यादा अच्छे से आप इंजॉय कर पाएंगे। पिछले एपिसोड में राजेश सर हम व्यूअर्स के क्वेश्चंस बहुत कम ले पाए थे, तो क्वेश्चंस की मेरे पास में बहुत बड़ी लिस्ट है, लेकिन उससे पहले कुछ कॉम्प्लीमेंट्स मैं पढ़ना चाहता हूँ।
ओके सर, जरूर सर।
अशोक परमार लिखते हैं, 2017 में सर आपकी बीबीएस ट्रेनिंग करके मेरा माइंड सेट हुआ था, सर आप ग्रेट हो। अविनाश प्रजापति बोल रहे हैं, king of direct selling industry, great motivator, leader, humble personality, Rajesh Yadav sir. Anil Gavil लिख रहे हैं, वाओ ज़बरदस्त सर जी, हम आपका इस शो पे बहुत ज़्यादा इंतज़ार कर रहे थे, फाइनली हमारा सपना पूरा हुआ। और लास्ट कमेंट्स पढ़ रहा हूँ सर मैं, ईश्वर पाटीदार का। सर हमारी कंपनी में लाखों लोगों की ज़िंदगी बदलने वाले ऐसे हमारे रोल मॉडल हैं, मैं बहुत फ़ैन हूँ सर आपका। आज मैं direct selling में हूँ तो सिर्फ सर की वजह से। हमने सर का आरटीपी सुना था, बहुत मुश्किलों से भरी लाइफ स्टोरी है सर की।
थैंक यू वेरी मच सभी लोगों का।
और ये कमेंट्स ये बता रहे हैं सर कितने लोगों की ज़िंदगी को आपने टच किया और कितने लोगों को आपने कामयाब बनाया राजेश सर।
नहीं, कामयाब तो हम नहीं बनाते, कामयाब वो खुद बनते। हाँ, नो डाउट थोड़ी बहुत जो हमारी सक्सेस स्टोरी है उनको मोटिवेट करती होगी। <laughs>
देखिए, परमात्मा ने कितना अच्छा काम दिया राजेश जी, आपको दिया है और बहुत सारे लोगों को दिया है। मैं भी उस लिस्ट में अपना नाम शामिल कर लेता हूँ कि हम खुद तो कर ही रहे हैं, चलो जो भी कर रहे हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों को की ज़िंदगी में कहीं ना कहीं एक अच्छा कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं, सहयोग कर रहे हैं, और मुझे ऐसा लगता है इससे बढ़िया काम ज़िंदगी में और कुछ हो नहीं सकता।
राइट, मिल रहा है इस माध्यम से। यस, बहुत सही कहा सर आपने। और direct selling एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप इनडायरेक्टली मैं कहूँ तो ये एक आध्यात्मिक काम भी है, स्पिरिचुअलिटी भी है, क्योंकि किसी को अगर इसकी ज़रूरत है, आज इनकम अपॉर्चुनिटी की नीड बहुत है लोगों को, क्योंकि जॉब अपॉर्चुनिटी बहुत कम है हमारे पास, और बिजनेस करना इतना आसान नहीं है अपने देश में स्पेशली।
हम्म, yes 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 hmm very true very true hmm
तो एक आम आदमी करे तो क्या करे, तो उसके लिए इससे बड़ा प्लेटफॉर्म नहीं, बस उससे ये कॉन्फिडेंस देना जो हम और आप करते, यही हमारे लिए जो compliment मिलते इसीलिए मिलते हैं।
hmm hmm yes yes very true.
yes, और आप एक बड़े आइकॉन इसलिए कि आप टीम के लिए तो कभी भी आप पूरे इंडस्ट्री के लिए काम कर रहे हैं। तो मैं आपको तो हर आपके मैक्सिमम एपिसोड मैंने देखे डे वन से लेके <laughs> आप जो काम कर रहे हो वो हमसे भी एक कदम आगे है, तो आप सही में हम सबके लिए बड़े रोल मॉडल है sir.
अरे सर जी नहीं नहीं, thank you, thank you so much Rajesh sir.
Thank you sir.
आप जैसा बड़ा लीडर इस प्रकार की बात बोल देता है ना तो फिर हमारी वैल्यू बढ़ जाती है।
नहीं, ऑलरेडी वैल्यू है सर, कोई जरूर।
Thank you so much Rajesh sir.
Thank you sir.
आ, मैं पहला प्रश्न ले रहा हूँ सर। ये प्रश्न है खुर्शीद फोर्स सेवन एट सिक्स का। Do you want a student to do network marketing, yes और नो? एक student को direct marketing, direct selling करनी चाहिए या नहीं?
हंड्रेड परसेंट करनी चाहिए सर, क्योंकि यहाँ पे देखिए भले वो ना भी सक्सेस हो, लेकिन उसकी जो पर्सनालिटी ग्रूमिंग होगी वो इससे अच्छी कहीं नहीं हो सकती है।
हम्म हम्म हम्म
क्योंकि आपको एक ऐसा प्लेटफॉर्म यहाँ पे मिलता है जहाँ पे आपका कम्युनिकेशन स्किल बढ़ता है, लोगों से बात करना आप सीखते हो, इसके साथ साथ आप बिजनेस जब करने निकलते हो तो कितनी कठिनाइयाँ आती है जो कस्टमर से आप जब हैंडल करते हो, तो ये आप कहीं नहीं सीख सकते हो जो यहाँ सीखते हो।
हम्म यस वेरी ट्रू.
और इसके अलावा जो हमारे लीडर्स की ट्रेनिंग होती है, आपके जैसे जो यूट्यूब के माध्यम से आप बड़े-बड़े लीडर को बुला के जब आप सुनाते हो, तो ये ट्रेनिंग सुनना market में इसके लिए लाखों खर्च करने पड़ते, और यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाती है, बहुत कम पैसे में मिल जाती है आपको ये मौका।
Hmm hmm right.
इसलिए student को तो डेफिनेटली मैं कहूँगा दो तीन साल करना ही चाहिए।
एक बड़े क्रांतिकारी पर्सन है सुमित चौहान, उनका चैनल है सोच, उसके माध्यम से वो कुछ ना कुछ वीडियो direct selling को लेकर, और स्पेशली जो आ, जो मनी सर्कुलेशन वाली कंपनियां हैं, फॉरेक्स ट्रेडिंग वाली हैं, तो उनके पीछे वो लगे रहते हैं हमेशा।
हाँ, बनाते हैं, ओके, हाँ, ओके,
तो उन्होंने बहुत अच्छी बात बोली, उनको एक बार हमने आमंत्रित किया था, तो उन्होंने कहा कि स्टूडेंट्स को तो direct selling करना ही करना चाहिए, क्योंकि स्टूडेंट्स को जो कॉन्फिडेंस मिलेगा तो कल उनको इंटरव्यू फेस करना है तो उसमें वो हेल्प करेगी।
कॉन्फिडेंस मिलेगा, यस यस,
और अगर उनको कहीं जॉब में कोई ऐसा रोल मिलता है जहां उनको बोलना पड़ेगा, टीम के आगे बात करनी पड़ेगी, तो direct selling आपको बोलना सिखा देगी।
सिखा देगी, यस,
तो और आपने बताया कि पर्सनैलिटी को बहुत ग्रूम कर देती है, तो कितने सारे लोग हैं जिन्होंने टाई लगाना direct selling में आके सीखा है।
ग्रूम करती है, यस, यहाँ पे सीखा, यस, मैं एक उसमें से हूँ।
<laughs>
ये कोट के तो हमें इसे एलर्जी थी, यहाँ पढ़ना पड़ता है।
लेकिन आपकी कोट टाई जो कॉम्बिनेशन है ना सर इसका जो कंट्रास्ट है वो लाजवाब है सर।
अरे वाह, क्या बात है।
तो मैं तो ढूंढूंगा ये कहाँ से मिलेगा मुझे।
<laughs> और दूसरी इसमें एक भी जरूरत है सर, आज पब्लिक स्पीकिंग सबसे बड़ा फियर माना जाता है और direct selling आपको ऐसा मंच उपलब्ध करके देता है जहां आपके वो फियर धीरे धीरे कब निकल, क्योंकि मैं एक उदाहरण हूँ, मुझे माइक पे बात करना बहुत डर लगता था।
तो हम्म यस
मुझे पहला दिन याद है कि जब माइक आता था ऐसे हाथ पे ये होते थे, आंखों के सामने अंधेरा आता था, अरे पब्लिक मुझे देख रही है सब, मैं कैसे बोलूँ।
हम्म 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 हम्म
लेकिन आज धीरे धीरे बोलने लगे, आज तो घंटों बात कर लेते। तो ये सीखना बाहर कहीं संभव नहीं है जो यहाँ पे मिलता है हमें।
yes yes very true हम्म सर दिल्ली में ऐसे ट्रेनर हैं जो पब्लिक स्पीकिंग का एक लाख रुपए से ज़्यादा चार्ज करते हैं
ओह, चार्ज करते हैं, सोचिए। अब मुझे पता नहीं वहाँ वो कितना सीख पाएगा, लेकिन इस प्लेटफॉर्म पे आप अपने आप सीख जाते हो,
और direct selling में फ्री में। हाँ very true. Hmm that's great, wonderful sir,
इसलिए student को तो जरूर करना चाहिए।
that's great sir. अगला प्रश्न ले रहा हूँ डॉक्टर कमल सिंह वेद का है। अपने परिवार को network marketing समझाने के लिए क्या करना चाहिए?
ये बड़ा मुश्किल काम है वैसे <laughs> मेरे लिए, मेरे अनुसार कहूँ तो <laughs> मैं नहीं समझा पाया शुरू में, लेकिन आज समय अलग है।
आ, आ, आप समझा पाए परिवार को? <laughs> हम्म
आज से पंद्रह साल बीस साल पहले का समय अलग था।
हम्म
आज network marketing को परिवार समझ भी रहा है, एक्सेप्ट भी कर रहा है, और मेरे team में से कई लोग हैं जिनकी सेकेंड जनरेशन अभी काम कर रही है।
हम्म
यानी माँ बाप ने शुरू किया था, पिताजी ने दस साल बीस साल काम किया है, आज उनका सक्सेस देख के उनके बेटे even though they are highly educated, अच्छी डिग्री है, कहीं पे भी जॉब पे जाएंगे तो दस लाख पंद्रह लाख का पैकेज मिल जाएगा, उसके बावजूद उन्होंने इसको चुना है।
यस यस हम्म हम्म हम्म
तो ये आज फैमिली समझ, क्योंकि उनके घर में सक्सेस है।
यस यस
लेकिन एक आम आदमी जहाँ पे सक्सेस नहीं है वहाँ पे थोड़ा मुश्किल होता है।
हम्म तो उनको Meeting सेमिनार से थोड़ा कनेक्ट करें फैमिली के लोगों को।
सबसे बड़ी चीज़ है उनको बड़े इवेंट्स दिखाइए, जितनी आपकी मीटिंगें होती है, जो लीडर्स की ट्रेनिंग होती है वहाँ पे ले जाइए और अपने कुछ सक्सेसफुल upline लीडर से भी मिलाइए, वो एक काम कर सकते हैं।
हम्म राइट
दूसरी एक चीज़ मैं जो अपने लोगों को बताता हूँ अपने Meeting ट्रेनिंग में, वो ये कि आप अपना गोल बुक बनाइए और उस फैमिली को दिखाइए गोल बुक।
राइट उनको भी इन्वॉल्व कीजिए, उनसे पूछिए कि आपके क्या गोल्स हैं।
हाँ यस, और वो उनसे पूछ के ही गोल हम बनाएं, क्योंकि हमारा गोल तो फैमिली के लिए ही बनता है।
राइट हम्म हम्म
अब उनको दिखाओ मैं ये क्यों कर रहा हूँ, मैं इस चीज़ को हासिल करना चाहता हूँ, और ये किसके लिए है, अपनी फैमिली के लिए।
हम्म हम्म हम्म
तो मैं भले आठ घंटे जॉब करता हूँ, दस घंटे जॉब करता हूँ, उसके बाद जो मैं चार घंटे अलग से देता हूँ ये गोल के लिए दे रहा हूँ, तो उससे उनको सपोर्ट मिलेगा।
हम्म हम्म
उससे बढ़ के मैं बता जो मैंने किया पर्सनली, और मैं अपने Meeting में भी लोगों को बताता हूँ, हो सकता है आपकी फैमिली नहीं सपोर्ट करती, आप गोल बुक दिखा लो तो भी, जैसे जब मैंने दिखाया तो मेरे घर पे बोले क्या तू बड़ी बड़ी बातें करता है, ये सब छोड़ दे, तू दस हज़ार कमाना सीख पहले, क्योंकि तब मैं कुछ नहीं कमा रहा था, नहीं एकदम शुरू के दो।
जी। हम्म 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 जी।
तो मैंने एक कमिटमेंट किया कि मैं हर महीने घर में दस हज़ार रुपये दूंगा।
हम्म अच्छा।
अब आप जब कमिटमेंट कर लेते हो तो दो महीने तीन महीने से, चलो दो तीन महीना सीखने में या थोड़ा समझने में जाएगा, दो तीन महीने के बाद आप एक हर महीने एक फिक्स अमाउंट को, भले पाँच हज़ार हो, दस हज़ार हो, बीस हज़ार, आप घर में देना शुरू करिए और ये बता के दीजिए ये पैसा direct selling का है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप करके देखिए, आपको सबसे ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा। और मैं बोलता जो हम नहीं समझा सकते तो पैसा तो बता देता है।
हम्म। क्या बात, that's great, wonderful sir. Yogesh Kamkar का प्रश्न है सर, सर मैं आपसे जानना चाहता हूं कि लोगों को पेशेंस कैसे रखवा पाऊं, बीच में लोग छोड़ देते हैं।
सर इसकी मेन वजह ये होगी कि कई बार लीडर जो प्लान दिखाते समय जब उसको आप ज्वाइन कर रहे थे, जब उसके सामने प्रपोजल रख रहे थे, तो हमने क्या किया, उसको बहुत ईजी वे से प्रेजेंट किया।
हम्म। हम्म।
और कई बार हम लीडर गलती कर देते, बोलते तुझे कुछ नहीं करना, तू केवल ज्वाइन हो जा।
हम्म।
अब वो पहली गलती है कि वो छोड़ा क्यों,
राइट। वो प्रिपेयर है, कुछ ज़्यादा मिलेगा, जल्दी मिलेगा।
ज़्यादा मिलेगा, जल्दी मिलेगा, बिना मेहनत के ये मिलेगा।
हम्म।
मैं लोगों को बोलता हूँ कम से कम चार या छः साल काम करने की तैयारी है तो ही आप इस इंडस्ट्री में आइए।
हम्म हम्म।
पहला लेसन, आपको चार से छः साल यहाँ काम करना ही पड़ेगा।
हम्म।
आप बाकी जॉब में पच्चीस साल तीस साल पूरी ज़िंदगी देते हो, यहाँ पे चार से छः साल क्यों नहीं देंगे?
हम्म। हम्म।
और दूसरी चीज़, जब आप उसके गोल की बात करते हो, समझो कोई आपका लीडर नहीं काम कर रहा है, तो आप उससे जब मिलो तो उसके एक ही बोलो तेरी गोल बुक दिखा, या अपनी गोल बुक उसको रखो, देख भाई मैं इसके लिए काम कर रहा हूँ, आप किस लिए कर रहे हो?
हम्म। हम्म। राइट।
और याद करो वो दिन जब आपने स्टार्ट किया था तो आपने क्या बताया था, मेरे भी सपने हैं, तो आज कहाँ गए वो सपने?
हम्म। हम्म। हम्म।
आप वो उससे पूछ सकते हो और उससे ये भी पूछ सकते हो अगर ये काम नहीं तो कौन सा जरिया है जिससे तेरे ये सपने पूरे हो जाएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि जब भी मैं देखता हूँ हमारे यहाँ लोग गोल बनाते, ड्रीम बुक बनाते, तो दो करोड़ तीन करोड़ के तो सपने बनाते।
हम्म।
भैया अगर तू यहाँ से नहीं करेगा तो कौन सा ऑप्शन है मुझे भी बता, तो कोई ऑप्शन नहीं मिलता है।
हम्म। हम्म।
जब कोई ऑप्शन नहीं है तो और थोड़ी मेहनत कर ले और मीटिंग ट्रेनिंग उसे अटैच रखिए, सिस्टम के साथ जोड़ के रखिए, तो काम अपने आप बनेगा।
हम्म। हम्म।
ड्रॉप आउट कम होंगे, होंगे मैं नहीं बोला, बहुत कम होंगे।
हम्म।
जैसा हमारे साथ कई लोग हैं, हम लोग बीस बीस बाईस बाईस साल से साथ में काम कर रहे हैं।
हम्म।
आज बीस साल साथ में काम करना और एक ही कंपनी एक ही टीम के साथ इतना आसान नहीं है, लेकिन लोग जुड़े हुए एक ही वजह से कि vision clear हो गया है।
हम्म। हम्म। Yes yes yes, very true, that's great sir. Varun Gautam का प्रश्न है सर, अलग अलग ट्रेनर अलग अलग तरीके से प्रोस्पेक्टिंग करने के लिए बताते हैं, एक नया डिस्ट्रीब्यूटर सबकी बातें सुनकर कंफ्यूज हो जाता है क्योंकि market में बहुत सारे ट्रेनर हैं, इस confusion को कैसे दूर करें?
सर आज देखा जाए सोशल मीडिया या यूट्यूब हमारे लिए जितना वरदान है उतना एक अभिशाप भी बन चुका है।
हम्म हम्म।
उसकी वजह यह है कि मैक्सिमम लीडर घंटों अपना समय उस पर बितावे और ट्रेनिंग की तो गंगा बह रही है इस वक्त, तो लोग इतने ट्रेनर को सुन लेते हैं कि हर कोई अपना अपना आइडिया, नहीं बोलता उनके आइडिया गलत है, सब अपने तरीके से बताने की कोशिश करते हैं और आप दस को सुनोगे तो दस आइडिया मिलेगी, तो आप कंफ्यूज होना लाजमी है, कोई भी होगा।
हम्म। Yes. Hmm yes yes. Hmm.
तो मेरा ये कहना है कि आप किसी एक या दो जो आपको अच्छा लगता है उन्हीं को फॉलो करिए।
Yes yes. Yes. Very true.
सबसे बड़ी बात मैं कहूँगा आपके चैनल को फॉलो कर ले, सब पूरी गंगा जमुना यही मिल जाएगी और कहीं जाने की जरूरत नहीं है।
जी सर।
यहाँ से बहुत सारे लीडर आएंगे और जो आपको अच्छे लगते हैं, एक दो अच्छे बहुत अच्छे अच्छे ट्रेनर है हमारे पास, यूट्यूब पे बहुत बेहतरीन ट्रेनिंग है, वो एक दो को पकड़िए और उसी को फॉलो करें।
जी। हम्म। हम्म।
उससे बढ़ के मैं बोलूँगा आपके ग्रेट upline जो लाइन अप स्पॉन्सर में आते हैं उनको फॉलो करिए, क्योंकि वो आपको मिलते हैं, कनेक्ट होते हैं, उनसे पर्सनली बातचीत होती है आपकी, उनको आप ज़्यादा फॉलो करिए।
जी। हम्म। राइट राइट. और उनको वो आइडिया भी रहता है आपकी कंपनी का कल्चर क्या है, कैसे अप्रोच करनी चाहिए।
कंपनी का कल्चर क्या है, एग्जैक्ट एग्जैक्ट <laughs> वहाँ से सीख सकते हो आप।
That's great, wonderful sir.
और दूसरी एक चीज़ बताऊंगा, आप जितना आप ट्रेनिंग से नहीं सीखते हो, मेरा पर्सनल मानना, उतना फील्ड में जाके सीखते हो।
Hmm. Yes yes.
जब आप फील्ड वर्क करते हो तो लोग ही सिखा देते हैं आपको, तो फील्ड वर्क करो, अपने आप सीखते जाओगे।
Hmm hmm.
और आपके ग्रेट upline ही आपको मदद करने के लिए।
That's great,
और कुछ यूट्यूबर को फॉलो करिए, एक दो को फॉलो करो बस।
that's great.
बस।
Somya Rajan Mohanty का प्रश्न है, अ, सर मुझे ये जानना है कौन से upline का बात मानना चाहिए? एक upline बोलते हैं सेल करो, उनके ऊपर के upline हैं वो रिक्रूटमेंट करो, किन की बात माने?
फिर वही confusion है इनका भी <laughs> कि सेल करे या रिक्रूटमेंट करे।
हाँ, एक upline बोल रहा है कि प्रोडक्ट सेल करो, दूसरा upline बोल रहा है कि रिक्रूटमेंट करो, ज्वाइनिंग करो ज़्यादा।
सेल करो, ज्वाइनिंग करो। देखिए आप सेल करिए या रिक्रूटमेंट करिए, दोनों सिचुएशन में तो माल ही बिकेगा, प्रोडक्ट ही बिकेगा।
हम्म।
सेल में आप डायरेक्ट बेच रहे हो, रिक्रूटमेंट आप इनडायरेक्ट बेच रहे हो।
हम्म। इनडायरेक्ट बेच रहे हो, यस।
बेचना है, अब आपको डिसाइड करना है कि आपका स्वभाव क्या है, मेरा नेचर क्या है।
हम्म।
अगर आप मेरी पर्सनल बात करें तो मुझे सेल उतना नहीं जमता है या मैं उसमें कमजोर हूँ ये बोल सकता हूँ, लेकिन मैं रिक्रूटमेंट का मास्टर हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं जो माल बेचा हूँ मैंने डायरेक्ट कम बेचा है, लोगों को ज्वाइनिंग के ओरिएंटेड ज़्यादा बेचा है।
राइट। हम्म।
तो आप दोनों की सुनो। अब इस बिजनेस में मैं हमेशा लोगों को बता, दो काम करने आना चाहिए, बेचने आना चाहिए, जोड़ने आना चाहिए।
हम्म।
बेचना जोड़ने का कॉम्बिनेशन जो समझ गया वो इस बिजनेस में बड़ा पैसे बना लेगा।
हम्म। हम्म।
क्योंकि नया प्रोस्पेक्ट मिला, जब मैं उसे जोड़ने के हिसाब से बताता हूँ तो मुझे समझ में आ जाता है कुछ देर के बाद ये जुड़ने वाला नहीं, या इसका जब क्लोजिंग का समय आता है तो कुछ ना कुछ ऑब्जेक्शन देता है, तब आप वहाँ बेचने वाले पे चले जाओ, तब प्रोडक्ट को हाईलाइट करिए और जो उसकी ज़रूरत के अनुसार है आप उसको हज़ार दो हज़ार का देके आ जाइए, तो आप कम से कम सेल तो लेके आए।
हम्म। हम्म। Right right right.
और कहीं पे आपको लग रहा है ये इनकम ओरिएंटेड बंदा है, इसे पैसे की भी ज़रूरत है, और ये बिजनेस भी करना चाहता है, तो वहाँ पे आप बेचने से ज़्यादा रिक्रूटमेंट पे फोकस करिए, उसे बताइए आप कैसे अपॉर्चुनिटीज आपको पैसा, ये आपको डिसाइड करना है आपके गेस्ट के अनुसार।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप upline से कंफ्यूज मत होइए। अगर मैं बेचने का मास्टर हूँ तो मैं तो ट्रेनिंग में बेचने की बात करूँगा, मैं जोड़ने का मास्टर हूँ तो मैं रिक्रूटमेंट वाली बात करूँगा।
Right right right.
तो दोनों चीज़ें हैं, आपके स्वभाव में क्या ज़्यादा बेटर है आप उस पर ज़्यादा काम करिए, क्योंकि हम काम तो बेचने का ही कर रहे हैं इनडायरेक्टली।
Hmm. That's great, wonderful sir. Hmm, that's great sir.
वही
Sarju Maurya का प्रश्न है, नए व्यक्ति को सेमिनार में किस तरीके से लाया जाए जबकि वह आना नहीं चाहता? और आपने तो बड़े बड़े सेमिनार्स किए हैं सर, कितनी बड़ी बड़ी मीटिंग की होंगी कुछ?
मीटिंगें तो बहुत बड़ी बड़ी की है। लास्ट हमारी जो एक मीटिंग हुई थी ड्रीम्स डे में, जहाँ पे करीब सत्तर हज़ार लोग आए थे।
अरे वाह, ओपन ग्राउंड?
हाँ, ओपन ग्राउंड था ये, मुंबई का बहुत बड़ा इवेंट था वो।
अच्छा। हम्म।
मीटिंगें तो काफ़ी हुई है, लेकिन इनका सवाल है कि नए आदमी को कैसे बुलाए।
हम्म।
तो इनको मैं यही कहूँगा कि अगर वो नहीं आ रहा है, कई लोग पहले से एक माइंडसेट बना लेते, अरे वही जोड़ने वाला काम होगा, क्योंकि मीटिंग का नाम सुने तो आधे लोग वैसे भी समझ जाते।
हम्म। हम्म। जी।
मुझे याद है हमारे मीटिंग में कई लोग सुबह में जब आए थे, हॉल के पास आके भी अंदर नहीं आए, बाहर से गायब हो गए।
हम्म।
क्यों? अब वो कोट और टाई वाले तो समझ गया, कोट टाई वाले जोड़ने वाला कुछ काम होगा।
हम्म।
तो ऐसे लोगों के साथ आप, मैं कहूँगा आप वन टू वन बैठिए, उनके घर जाइए और खुल के डिस्कस करिए।
हम्म। हम्म।
आज तो ओपन प्लेटफॉर्म है।
हम्म।
और बुलाने के कुछ टेक्निक्स है, इन्विटेशन, आप कुछ इन्विटेशन सीखिए किस तरह से इन्वाइट करना है। आप सही ढंग से इन्विटेशन करोगे तो मैक्सिमम लोग आते हैं।
हम्म। That's great sir.
जैसे मैं एक बताता हूँ, मेरा फंडा सुबह में क्या था, जब मैं किसी अपने दोस्त को मिला, मैं उसे मीटिंग ट्रेनिंग की बात ही नहीं करता था, पर्सनल लाइफ कैसे चल रहा है, क्या चल रहा है।
जी सर।
फिर एक मुद्दे पे बात कर, महंगाई बड़ी बढ़ गई यार, पेट्रोल सौ के ऊपर चले गया, सोचे नहीं थी इतना हो जाएगा, यार बिजली बिल इतनी हो गई, घर चलाना मुश्किल हो रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब मैं जब अपनी समस्या बताता हूँ तो अपनी समस्या बताता है, मैं एक बताऊँ वो चार बताएगा, बोलता है यार बहुत मुश्किल है लाइफ, लेकिन मैंने सोचा है अगले पाँच साल में मेरे लाइफ में पैसे का सारा समस्या खत्म।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर वो सरप्राइज होता है, क्या लॉटरी लगी है? नहीं, मैंने एक ऐसा बिजनेस शुरू किया है जहाँ से अगले पाँच साल में इतना पैसा आ गया कि महंगाई की इसकी चिंता ही नहीं, मैं अपनी ड्रीम लाइफ जीऊंगा।
हम्म। हम्म।
अब उसको टेंशन क्या है बता।
<laughs> अच्छा।
तब मैं उसको बोलता भाई ऐसे नहीं हुई, मैं भी एक व्यक्ति है जो जिन्होंने मुझे बिजनेस दिया है, मैं उन्हें अपने गुरु समझता हूँ, उनको मिलने के लिए तुझे आना पड़ेगा, और वो आसानी से मिलते नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब एडिफिकेशन किया और फिर अब वो समय देने को तैयार है, नहीं तू तो समय देगा, उनका समय है कि नहीं देखता हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
और फिर आप डेट बताइए, इस डेट को यहाँ पे आना, देखो आते लोग।
हम्म, यस यस। आप प्रस्तुत कैसे करते हैं वो इम्पोर्टेंट है।
हम क्या कर, हाँ हम छूटते ही सब कुछ बता देते, क्यूरियोसिटी क्रिएट करनी पड़ेगी, लोग आते, और जो नहीं आते बोलता फिर वन टू वन कर लो, क्या फर्क है।
हम्म, क्यूरियोसिटी क्रिएट करनी पड़ेगी। हाँ, और उसमें ये है लॉ ऑफ एवरेज काम करता है। अगर आपका दस लोग बुलाने से एक लोग आता है तो आप सौ को बुलाओ, दस आ जाएंगे।
हाँ। सबको बुलाए आएंगे, यस।
कई बार लोग तीन को बुलाते हैं और ये सोचते हैं कि पांच आ जाएं, तो वो तो कैसे होगा?
हाँ। वो पांच ही के पीछे पड़ा है पांच साल से।
<laughs> उन्हीं को बार बार फॉलो कर रहे
उन्हीं को वो नहीं आ रहा है तो उसको लगता है कोई नहीं आ रहा है।
हैं। That's great sir, wonderful sir. अगला प्रश्न ले रहा हूँ सर, रवि कटारिया जी का प्रश्न है, टीम के लोगों का vision कैसे क्लियर कराएं, उनको एक्टिवेट कैसे करें?
उनको एक्टिवेट करने का बेस्ट मॉडल है आप अपने सिस्टम में उसे अटैच रखिए।
हम्म।
जब तक आप कनेक्ट, जैसे मुझे मोबाइल चार्ज करना है तो प्लग के साथ मुझे उसे लगाना पड़ेगा, जब इलेक्ट्रिसिटी आएगी तो चार्ज होगी।
राइट। हम्म।
आप सिस्टम से बाहर गया तो आउट होने के पूरे चांस है।
हम्म।
तो टीम में जब आप नए लोगों को जोड़ते हो तो इमीडिएट हमारे यहाँ हम एक ट्रेनिंग करते हैं कि आज जुड़ा तो विद इन सेवन डेज उसके साथ एक दूसरी Meeting जरूर होनी चाहिए, और कोशिश करिए दो दिन के अंदर करे तो बेटर है।
हम्म। राइट।
और वहाँ पे फिर आप वापस से उसे पूरी समझाइए आप बिजनेस क्यों किए, जिसे हम बोलते हैं वाई।
हम्म हम्म। हम्म। राइट।
उसका वाई क्लियर होना बहुत ज़रूरी है, जिससे उसका vision बनेगा।
हम्म। हम्म।
और उसके लिए फिर आपकी गोल बुक काम करती है।
हम्म।
अपनी गोल बुक दिखाओ, अपनी वो खुद ही बना लेगा और उसका ड्रीम सेट हो जाएगा।
हम्म।
फिर वो धीरे धीरे Meeting ट्रेनिंग की कल्चर लगा दो, फिर वो एक्टिवेट होता है।
सिस्टम के साथ में प्लग इन करें उसको।
जोड़ना है।
That's great sir. Ravishankar का प्रश्न है, direct selling कंपनी में आने के बाद शुरुआती दिनों में income कम आती है, खर्चा ज़्यादा होता है, उस समय कैसे काम किया जाए?
ये हर नए लोगों की समस्या होती है और ख़ास करके अगर आप सुबह में फुल टाइम कर रहे हो तो आपको ये ज़्यादा समस्या आएगी। तो उस वक्त मैं एक ही कहूँगा, आप अपना एक इस तरह से बैलेंस बनाइए कि मुझे अगर महीने के कितने खर्च की ज़रूरत, क्योंकि फील्ड वर्क करना तो एक्सपेंसेस होंगे ही।
हम्म। हम्म।
अगर मुझे महीने के पाँच हज़ार रुपये अगर समझो मुझे एक्सपेंस करने, तो उस पाँच हज़ार को मैं अपने बिजनेस से कैसे निकाल सकता हूँ।
हम्म।
फिर वही आपके दो ऑप्शन है, एक रिटेल करना, एक जोड़ना।
हम्म।
तो अगर मैं कुछ लोगों को माल बेच के अगर दिन के 200-400 बना लेता हूँ तो मेरे ये खर्च बड़ी आसानी से निकल सकते, वो ऑप्शन है।
हम्म।
फिर आप जब ज्वाइनिंग करने लगते हो तो टीम बिल्डिंग होने लगती है और टीम बनने लगती है तो ऑटोमेटिकली टर्नओवर आता है।
हम्म।
तो मैं हर लीडर को एक चीज़ वो बताता हूँ कि ब्रेक इवन पॉइंट पे काम करिए।
हम्म, राइट।
आपका जितना खर्च है, अगर आप फुल टाइमर हो तो आपका घर का खर्च, फील्ड का खर्च और जो भी ईएमआई वगैरह आप जोड़ लीजिए।
हम्म।
मान लो आपका बीस हज़ार आता है तो आपको बीस हज़ार हर हाल में आने ही चाहिए।
हम्म। हम्म।
हाँ, शुरू के अगर इनिशियल दो है तो चार महीने छः महीने आप उसमें रख सकते हो, भाई चार छः महीने नहीं भी आएंगे तो मैं घर से लगा के काम करूँगा, लेकिन छः महीने के अंदर मुझे अपना ब्रेक इवन तो एनी how में कंप्लीट करना है।
हम्म। हम्म।
क्योंकि जब मैं जॉब छोड़ा था तीसरे महीने में, तो मैं ये सोच के छोड़ा था जितना मैं जॉब से कमा रहा हूँ उतना मैं यहाँ से तो निकाल लूँगा, और मैं उतना निकाला भी, क्योंकि जब आप ब्रेक इवन कमाते तो बर्डन नहीं होता है, और जब आप फील्ड वर्क करते तो फील्ड एक्सपेंसेस कोई बड़ी बात नहीं, बड़ी आसानी से निकल जाती है।
हम्म। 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 हम्म।
अगर फील्ड में निकल ही नहीं रहे हो तो आपके लिए बर्डन है।
हम्म, फिर नहीं, फिर फिर नहीं निकलेगा।
हाँ,
Right, that's great. Rajesh sir, आपको हिंदुस्तान में करोड़ों लोग फॉलो करते हैं, आप जैसा अच्छा अपलाइन अगर किसी को बनना है, क्या क्या गुण उसके अंदर होने चाहिए?
अच्छा upline बनना, इसमें एक चीज़ मैं कहूँगा सुरेंद्र सर यहाँ पे कि मैंने इस टर्मिनोलॉजी को थोड़ा चेंज किया है।
अच्छा।
मैं upline को बोलता हूँ गाइडलाइन,
अच्छा, अच्छा गाइडलाइन कैसे बनना है, ठीक है।
हाँ, और डाउनलाइन को बोलता हूँ लाइफ लाइन, क्योंकि मुझे लगता है upline डाउनलाइन ये ऐसा टर्म है जिसके अंदर लोगों को अरे ये upline यानी ऊंचा है, डाउनलाइन में नीचा हूँ, हाँ, वो फीलिंग आ जाती है।
अरे वाह, क्या बात है। थोड़ा ईगो वाली फीलिंग भी आती है। हाँ, राइट।
जब आप गाइडलाइन की बात करता, अच्छा ये मुझे गाइडेंस देगा, ये लाइफ लाइन यानी यही मेरी लाइफ है, इसको तो चलाना ही है मुझे।
हम्म, राइट।
तो अगर अच्छा गाइडलाइन बनना है आपको तो सबसे पहली चीज़ आपको, पहली चीज़ है यहाँ पे आपको टीम बिल्डिंग करनी है।
अच्छा,
और टीम बिल्डिंग करने के लिए पहली कंडीशन आपका सही रिलेशन और सही कम्युनिकेशन team के साथ होना चाहिए।
team के साथ होना चाहिए। ग्रेट।
लोग टीम तो बना लेते लेकिन टीम टिका नहीं पाते।
हम्म,
टिकाने के लिए बड़ा काम करेगी आपको अपने टीम के लोगों को कोचिंग करना, मेंटरिंग करना।
राइट।
आपको सिलेक्ट कर, ये मेरे टीम में दस में से दो व्यक्ति बहुत सही है तो उनको आप पर्सनल टच करिए, उनको कोच करके उनको तैयार करिए।
हम्म हम्म, दैट्स ग्रेट.
ये दो चीज़ों से आपकी टीम बन सकती है। उसके बाद एक होता है प्रॉब्लम शूटर बनिए, छोटी छोटी समस्याएं आएगी उसको तुरंत सॉल्व करिए।
अच्छा, प्रॉब्लम सोल्वर, suit shooter, suit करना प्रॉब्लम।
हाँ, कई लोग उस समस्या को, हाँ सॉल्व है वही शूटर, शूट करना, हाँ शूट कर दो, प्रॉब्लम आए खत्म कर दो वहीं पे, उसको टीम में बढ़ने मत दो।
ठीक है, ठीक है।
और छोटी छोटी समस्याएं हर किसी की आती है।
हम्म हम्म
जब आप वन टू, हमारे यहाँ हम लोग चार लोगों को बताते हैं, चार फील्ड के ऐसे नियम है जो आपको करने और तीन आपको टेक, जैसे सेवन गोल्डन रूल्स बनाए हैं।
हम्म, राइट।
उसमें पहला नियम ये कहता है कि हर दिन दो से तीन लोगों को मिलना है जो पार्ट टाइमर है, फुल टाइमर है तो छः सात लोगों को तो मिलना ही मिलना है।
अच्छा, राइट।
दूसरा नियम ये कहता है हर पंद्रह दिन पे एक बेसिक ट्रेनिंग करिए।
अच्छा।
और एक है आपके वीकली आपके जो प्रोग्राम्स होते हैं जिसको हम जीटीएस बोलते हैं या बीओपी कुछ लोग बोलते हैं या होम Meeting, दो से तीन होने चाहिए।
हम्म हम्म, right.
और चौथा, महीने में एक बार अपने upline के साथ बैठ के अपनी प्लानिंग और रिव्यू Meeting करिए।
हम्म,
उस प्लानिंग Meeting में जो भी इश्यूज आते हैं उसको ख़त्म करिए आप, तब जाके आपकी टीम में ये प्रॉब्लम नहीं आएंगे और लोग Focus रहेंगे अपने गोल पे।
यस यस यस, great. हम्म,
ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। और सबसे बड़ी बात मैं ये जो मैंने किया, टीम में लीडर क्रिएट करिए, इंडिपेंडेंट लीडर बनाइए।
अच्छा। हम्म
आज मेरे कई लीडर्स हैं इतने बढ़िया इंडिपेंडेंट है कि आज मुझे उनको ना भी फ़ोन करूं तो भी महीने के करोड़ों के बिजनेस वॉल्यूम दे देते।
हम्म हम्म, that's.
तो लीडर बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है,
तो तीन पॉइंट आपने डिस्कस किए सर। सबसे पहला टीम के साथ में रिलेशन और प्रॉपर कम्युनिकेशन हमें रखना है।
कम्युनिकेशन होना चाहिए,
दूसरा पॉइंट आपने आ, बताया
टीम की कोचिंग और मेंटरिंग करना,
कोचिंग और मेंटरिंग उनको करो, गाइडेंस देते रहो और प्रॉब्लम जो है उसको उसको खुद प्रॉब्लम शूटर बनना है।
हाँ गाइडेंस देना, उसको ख़त्म कर दीजिए, हाँ प्रॉब्लम शूटर बनना है।
और तीसरा पॉइंट आपने बताया है अभी
और चौथा पॉइंट ये बताया मैंने कि आपके टीम में लीडर्स बनाइए, लीडर क्रिएट करिए, यस इंडिपेंडेंट बनाइए उन्हें, एक लेवल के उसको फ्रीडम दो, भाई तू अपनी Meeting लगा, ट्रेनिंग लगा, जो कर सकता है कर तू, अब तू मास्टर है अपने बिजनेस का।
लीडर क्रिएट कीजिए। यस, लीडर क्रिएट कीजिए, इंडिपेंडेंट छोड़ दीजिए उन। That's great. हम्म, हाँ हाँ,
और एक आखिरी पॉइंट, बिजनेस इथिक्स को पकड़ के रखिए।
हम्म
कई बार मैं देखा लीडर भी मिसयूज कर रहे हैं, लीडर भी स्नेचिंग में इन्वॉल्व है, लीडर भी मिस सेलिंग में इन्वॉल्व है और लीडर भी पैसे का यहाँ वहाँ काम कर रहा है। तो आप लीडर क्या होता है, leader should lead by example.
Yes, very true,
तो आप क्या एग्जाम्पल सेट करोगे वही आपकी टीम करेगी, तो आपकी टीम बहुत बढ़िया बनेगी और आप एक सही लीडर भी बन सकते हो उससे।
दैट्स great. Rajesh sir, आपकी एक एक लाइन है ना ऐसी रहती है कि उसको कोमा में लिख लें और उसको कोट बना लें, तो वो जो आपका अनुभव है, आपकी जो अचीवमेंट है, वो आपकी बातों से बिल्कुल बखूबी झलक रही है, लेकिन समय इजाज़त नहीं दे रहा है। दो इंटरव्यू हम लोग कर चुके हैं, लेकिन दो से काम नहीं चलेगा राजेश जी। आपके पास जो गंगा है ना ज्ञान की,
अरे जो सर नहीं सर, बस यहीं से मैं, मैं एक चीज़ और बता, जितना मैं अपने upline से सीखा उससे ज़्यादा मैं अपने डाउनलाइन जो मेरी लाइफ लाइन है मैं उनसे सीखा हूँ।
सर हम्म, उनसे सीखा है, वो लर्निंग एटीट्यूड चाहिए हमें।
वो चाहिए, बहुत ज़रूरी है उसके लिए।
दैट्स ग्रेट. आपकी डाउनलाइन में हिंदुस्तान के बड़े बड़े लीडर्स हैं sir, no doubt in it.
Thank you sir,
That's great. एक बार फिर सभी व्यूअर्स की तरफ से दिल की गहराई से बहुत बहुत धन्यवाद, और इसी प्रकार से मिलते रहेंगे सर, इंडस्ट्री को वहाँ लेके जाएंगे जिसकी हकदार है
thank you very much sir. ज़रूर सर, ज़रूर ज़रूर। बस बस आप हमें भी गाइड करते रहिए, हम भी आपके साथ कंधे से कंधा मिला के इस इंडस्ट्री के लिए कुछ कर सके।
sir. Thank
बस अब आपके ही पद चिन्हों में आगे चलना है।
thank you, thank you Rajesh sir, दिल की गहराई से बहुत धन्यवाद।
Thank you sir, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you sir.
सो ये थे Rajesh yadav जी, उनका ज्ञान, उनका अनुभव ये बता रहा है कि वो इतने बड़े लीडर और इतने बड़े अचीवर क्यों हैं। और आप भी अगर इस प्रकार के बड़े लीडर और अचीवर बनना चाहते हैं तो आपको इस प्रकार के इंटरव्यूज़ देखने पड़ेंगे। और अगर आप देखना चाहते हैं और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बात कैसे बनेगी? अभी सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए। टीम के लोग अगर फॉलो नहीं कर रहे हैं तो इन्फॉर्मेशन उनके पास में कैसे जाएगी? आप फॉरवर्ड करना भूल गए तो उनको इंतज़ार करना पड़ेगा, एक अच्छा इंटरव्यू शायद वो मिस कर दें। direct selling की perfect real education chat with Surendra Vats पे मिलती है। अगले मंगलवार को रात्रि आठ बजे फिर एक बड़ी शख्सियत से मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा, बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आपने अभी तक chat with Surender Vats channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको आने वाली सभी वीडियोस की अपडेट सबसे पहले मिले और हमारी किसी वीडियो को मिस ना करें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करके अपना प्यार जरूर दें।